बड़ी खबर में राम मंदर को लेकर मध्यप्रोदेश में नॉन स्टॉप सियासत हो रही है। श्री राम मंदर निर्मार के लिए कॉंग्रेसियों के समर्थन या विरोध का अब माइना ही क्या है? पैसला आने के पहले इन में से कौन ऐसा माई का लाल है जिसने राम मंदर गर्व ग्रहप पर ही बंढने का दावा किया हूँ? आतनकियों के बद पर रोने वाले आपकार सेवकों के बलेदान पर एक शब्द भी नहीं बोले हैं। जयवान सिंग्पवया ने कॉंग्रेस को निशाने पर लिया है और ये तमाम बाते कही है। पैसला आने के पहले इन में से कौन ऐसा माई का लाल है जिसने राम मंदर गर्व ग्रहपर ही बंढने का दावा किया हूँ? आतंकियों के बद पर रोने वाले आपकार सेवकों के बलेदान पर एक शब्द भी नहीं बोले थे यह तमाम बाते कहते हुए जैबान सिंग पवया ने कॉंग्रेस को निश्वाने पर लिया है ट्वीट करके उन्होंने निश्वाना साधा है और यह तमाम बाते कहीं है कने को भी मिल रही है कॉन्गरेसीओ पर निश्वाना साधा है जैबान सिंग पवया ने उनका कहना रीमान के लिए कॉंग्रेस के समर्थन के माईने नहीं है राममंदिर को लेकर इस तरीके से एंपरी में सियासत चल रही है वो हर दन बढ़ती जा रही है विनो शर्मा मारे संभाराता सारो जानकारी के साथ जुड़ गए है विनो राममंदर को लेकर मद्यप्रदेश में नॉन स्टॉप सियासत हो रही है अब जैवान सिंग पवया का भी बयान सामने आ गया है बिल्कL देखिये जैवान सिंग पवया का बयान इसलिए सामने आया है क्योंकि जैवान सिंग पवया उन यताओं में हैं जिन्होंने राम मंदिर आंदोलन को बहुत आगे तक बढ़ाया था, वो बजरंगदल के रास्टी अद्रिक्स थे, जिस समय राम मंदिर आंदोलन शुरुआत हो रही थी, उसी समय से पवया को मंदिर निर्मार की जिम्मेदारी दे गई थी, वो अलग बात एक मामला कोर्ट म कोई बात कहता है, तो पवया को बुरा लगता ही है, आज उन्होंने कांग्रेस पर सीज़ा सा निशाना ये सादा है, कि कांग्रेस की निता, जो कभी मंदिर की गर्ब ग्रेपर बनने की बात नहीं की, वो अगर मंदिर निर्मार में शामिल होने, या मंदिर निर्मार को ले अब जब सारी चीजे साप हो चुकी है, कोट का फैसला आ चुका है और मंदिर का निर्मार कारी शुरू होने जा रहा है, ऐसे में पांग्रिस का अगर कोई नेता मंदिर पर कोई बात कहता है, तो उसी के सम्मन्द में पुगईया ने उस पर ही पलटवार किया है. अब विनोद अगर देखे, कोट अपना फैसला पहले ही सुना चुका है, अब वो शुब तारीख भी आ गई है, पांच अगस्त जब भूमी पूजन होना है, तो अब जब भूमी पूजन होना है, राम मंदिर का निर्मार हो रहा है, तो इन सब बयान बाजी के क्या माइने न बात हो, कि मंदिर वहीं बनाएंगे, राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, ऐसे तमाम नारे बजरंग दलने उस समय निकाले थे, जिस समय जैबान सिंग पवईयर आश्ट्री अब्जेक्ट्स थे, एक बड़ी जिम्मेदारी उनको दे गई थी, तो इसके सीद उन्हें क्रेज मिले, तो उसका बुरा लगता है, और यहीं माहिने है पवईयर के इस बयान के, कि कॉम्रेस किने का अगर देखें तो राजनीती होती हुई आई है, राम मंदिर निर्मान को लेकर पहले राजनीती चलती रही, यह पूरा केस चलता रहा, लेकिन इसका निप तारा हुआ और भूमी पूजन होने वारा है, तो अब भी राजनीती कहीं न कहीं इस पूरे मसले पर देखने को मिल रही है, विनोस से संपर्ख टूट गया, फिर से चुड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक ख़बर और आपको बता दें, इसे पहले दिगविजा सिंग ने क्या ट्वीट किया था, ये भी आप देख लीजिए, हमारी आस्था के केंद्र भगवान राम ही है, और आज समूचा देश भी राम फरो से ही चल रहा है, इसलिए हम सब की आकांशा है कि जल से जल एक भव्यमंदर अयूध्या राम जन्म भूमी बने और राम लला वहा जडिया आदी धारमिक विज्ञान को मानते हैं, मैं तठस्त हूँ, इस बात पर कि 5 अगस्त को शिलान नियास का कोई मूर्त नहीं है, ये सीधे-सीधे धारमिक भावनाओं और मान्यताओं से खिलवार है, तो ये ट्वीट दर असल पूर मुख्यमंत्री दिगविजा किया था, जिसका पलटवार अब जैवान सिंग पवैया का क्या कहना है? वो भी आपको बता देते हैं, उनका कहना है कि श्रेमारं मंदल निर्मान के लिए कॉंग्रेसियों कि समर्थन या विरोध का कोई माइना नहीं है, नहीं है northwestर पैसला ह Śबकर माई का लाल था, जिस ने ट्वीट किया उसका पलिटवाज जैभान सिख पवया ने किया है दरसल दिग्विजाज सिंग ने अपनी ट्वीट में कहा था कि हमारी आस्था के केंद्र भगवान राम ही है आज समूचा देश राम भरोसी ही चल रहा है इसलिए हम सब की आकांशा है कि जल से जल एक भव्य मंदर आयोध्या राम जन भूमी पर बने और राम दला वहाँ पर विराजें इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि राजीव गांधी जी भी यही चाहते थे रही बात मूर्थ की तो इस देश में 90 प्रतिशत से ज्यादा हिंदू ऐसे होंगे जो मूर्थ दशा का ध्यान रखते होंगे अब ये ट्वीट आप देखिए इसी का पलटबाट जैवान सिंग पवया ने किया है क्या उन्होंने लिखा है वो भी बता देते हैं श्री राम मंदर निर्मार के लिए कॉंग्रेस्वियों के समर्तन या विरोध के अब माईने ही क्या है फैसला आने के पहले इन मेंसे कौन ऐसा माई का लाल है जिसने राम मंदर गर्ब ग्रिह पर ही बनने का दावा किया हो आगे देखा आतंक्यों के वद पर रोने वाले आपकार सेवकों के बलिदान पर एक शब्द भी नहीं बोले थे